Hey guys, welcome to my channel Trickinfo. मेरा नाम है Rahul, स्वागत है आपका आज की इस न्यू वीडियो में। दोस्तों, आज की वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है सभी के लिए, तो वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए और लास्ट तक देखिए। काफ़ी लोगों ने मुझसे पूछा था कि आजकल जो नए स्मार्टफोन आ रहे हैं उनके अंदर जो पावर ऑफ होता है वो कैसे होता है। जो हमारे पुराने स्मार्टफोन होते थे उनके अंदर तो हमें पता था क्या होता था, जो पावर बटन होता था उसको पुश करके 10 सेकेंड तक होल्ड करना पड़ता था। इसके बाद हमारा जो फ़ोन है उसके अंदर ऑप्शन आ जाता था रीस्टार्ट और पावर ऑफ का। लेकिन अब जितने भी हमारे नए स्मार्टफोन हैं उनके अंदर ये ऑप्शन नहीं आ रहा। या फिर जो हमारे पुराने स्मार्टफोन हैं जिनके अंदर एंड्रॉयड 12 का अपडेट आ चुका है उनके अंदर भी जो ऑप्शन था वो गायब हो चुका है। ठीक है, अब मैं आपको प्रैक्टिकली बताऊंगा दो तीन फ़ोनों के अंदर करके कि आपको नए स्मार्टफोन के अंदर स्विच ऑफ कैसे करना है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं।
पहले मैं आप लोगों को पुराना तरीका दिखाता हूँ। ये मेरे पास रियलमी का स्मार्टफोन है, ठीक है। तो ये हमारा पावर बटन है, मैं इसे पुश करके रखूँगा थोड़ी देर तक और ये मेरे सामने ऑप्शन आ गया रीस्टार्ट और पावर ऑफ का, ठीक है ना। तो बिल्कुल इसी तरीके से आपको अपने पुराने फ़ोन के अंदर ऐसे ही करना है और मैं आपको अब नए फ़ोन के अंदर करके दिखाऊंगा। ये मेरे पास ओप्पो का reno 8 Pro है, ठीक है। ये इनका लेटेस्ट लॉन्च हुआ है अभी reno 8 Pro, ये न्यू स्मार्टफोन है। मैं आपको इसमें करके दिखाता हूँ। ये पावर ऑफ वाला बटन है, मैं इसे पुश करके रखूँगा। देखिए यहाँ पे ऑप्शन नहीं आया। तो वॉल्यूम अप और पावर बटन, अब मुझे दोनों को एक साथ पुश करना है, ठीक है। अब आप देख सकते हैं रीस्टार्ट और पावर ऑफ दोनों का ही ऑप्शन यहाँ पे आ चुका है। मैं आपको वापस से करके दिखाता हूँ एक बार, दोनों को एक साथ पुश करना है और आपके पास दोनों ऑप्शन आ जाएंगे, ठीक है ना। अब मैं आपको इसमें एंड्रॉयड वर्जन भी एक बार चेक करा देता हूँ फ़ोन की सेटिंग में ले जाकर। कलर ओएस तो इसके अंदर 12 है और एंड्रॉयड वर्जन भी इसके अंदर 12 ही है। इस पर भी क्लिक करके दिखा देता हूँ। देखिए एंड्रॉयड वर्जन 12, यानी कि जो 12 वाले जितने भी फ़ोन हैं उनके अंदर ऐसा ही होगा। ये एक स्मार्टफोन हो रहा है मेरे पास ओप्पो का f21 Pro है ये, और इसमें भी सेम मैं आपको एक बार करके दिखा देता हूँ। पावर बटन मैंने ऑफ़ करा और देखिए वापस से गूगल असिस्टेंट वाला ऑप्शन आ गया। यहाँ पे वॉल्यूम अप और पावर बटन मेरे को एक साथ पुश करना है, ठीक है। मैं आपको वो करके दिखा देता हूँ। ये रहे दोनों एक साथ पुश करना है। इसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा, 4 या 5 सेकेंड लगेंगे। और ये देखिए रीस्टार्ट और पावर ऑफ का दोनों का ऑप्शन आ गया। तो बिल्कुल इसी तरीके से जितने भी नए स्मार्टफोन हैं उनके अंदर आपको ऐसे ही करना है। तो दोस्तों आप लोग समझ तो गए होंगे आपको अपने नए स्मार्टफोन को पावर ऑफ कैसे करना है। वॉल्यूम अप और पावर बटन दोनों को एक साथ पुश करके रखना है और आपके सामने वो वाला ऑप्शन आ जाएगा रीस्टार्ट और पावर ऑफ का, ठीक है। जो पहले होता था वो आपका सिंपल आपका जो पावर बटन था उससे होता था। अब आपको ऐसे करना है जैसे मैंने आपको करके दिखाया है। मे भी आप लोगों को समझ में आ गया होगा। आई होप सो आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। तो guys thanks for watching this video and subscribe this channel.